नमस्कार, आप सभी का डॉक्टर गर्जेस AYURVEDA यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूँ वैद्या सीमा गर्जे। आज हम बात करेंगे कि AYUSH मंत्रालय द्वारा इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए जारी की गई जो गाइडलाइन है उसमें उल्लेखित GOLDEN MILK, HALDI वाला दूध बनाने की जो AYURVEDA तो पद्धति है, शास्त्रीय पद्धति, उसकी विधि और उपयोग। AYURVEDA में इस प्रकार दूध बनाने की जो संकल्पना है उसे क्षीरपाक कहा जाता है, यानी कोई भी औषधि से दूध को सिद्ध करना। AYURVEDA में इम्यूनिटी को ओज धातु से जोड़ते हैं। अगर ओज धातु अच्छा होगा तो व्यक्ति की इम्यूनिटी अच्छी होती है और व्यक्ति तंदुरुस्त रहता है। गोदुग्ध के गुण ओज के गुणों जैसे ही है, इसीलिए दूध केवल ना एक परिपूर्ण आहार ही होता है, तो ओज को बढ़ाने वाला होने के कारण इम्यूनिटी बूस्टिंग करने में उपयुक्त है। और जो HALDI के गुण तो सबको पता है कि ये एक एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी माइक्रोबियल, उसकी जो प्रॉपर्टी है वो सर्वज्ञात है। और इसी वजह से अगर हम दूध को इस औषधि वनस्पतियों से सिद्ध किया जाता है तो उसके गुणों में और भी वृद्धि हो जाती है। दूध सिद्ध करते समय इसमें जो पानी डाला जाता है इससे यह अग्नि संस्कार से पचने में हल्का हो जाता है और औषधि गुणधर्मों से उपयुक्त भी होता है। इसमें जो फैट्स और WATER में दोनों भी क्वांटिटी अच्छी होने से औषधि द्रव्यों में जो भी विटामिन्स, मिनरल, फाइटोकेमिकल्स आदि जो इम्यूनिटी बूस्टिंग पदार्थ होते हैं इसमें इजीली डिसॉल्व हो जाते हैं और उसकी जो प्रॉपर्टी है वो वृद्धिंगत होती है। तो चलिए जानते हैं इसे बनाने की विधि। GOLDEN MILK बनाने के लिए हमें चाहिए HALDI. यहाँ पे हमने 1 चम्मच HALDI ली है, लगभग 100 ml दूध लिया है और उतनी ही मात्रा में हमें पानी लेना है। यहाँ पे हमने 100 ml पानी लिया है और एक पतीला, इस तरह का आप पतीला ले सकते हैं। तो इसकी मात्रा होती है कि अगर आप 10 ग्राम HALDI लेते हैं तो दूध 150 ml और पानी 150 ml लेना है। इस तरह से अब हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पतीला ले लें। इस पतीले में हमें जो दूध है वो डालना है और उसे गर्म होने देना है। ये देखिए दूध थोड़ा सा गर्म होने लगा है। तो दूध गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे HALDI का पेस्ट। अगर आप वेट HALDI यूज़ करते हैं तो डायरेक्टली उसका पेस्ट बना के डालिए, और अगर आप ड्राई HALDI यूज़ करते हैं तो उसके लिए जो HALDI है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसे पेस्ट जैसा बना ले। तो यहाँ पे हमने HALDI को थोड़ा पानी ऐड किया है और थोड़ा पानी ऐड करेंगे।
और थोड़ा पानी ऐड करके इसे हमने अभी पेस्ट बना लिया है। तो इस तरह से इसका पेस्ट बन गया। अब हम इस पेस्ट को दूध में ऐड करेंगे। इस तरीके से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इस तरह से थोड़ी देर हिलाते रहिए जिससे दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए। और बाद में जो हमने पानी लिया था वो पानी इसमें ऐड करना है। तो पानी ऐड किया। अभी इसे कंटिन्यूस बीच बीच में थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच से हिलाते रहिए। देखिए इस तरह से अगर हम चम्मच से इसे हिलाते रहेंगे तो जो दूध ऊपर आता है और वेस्ट होता है वो नहीं होगा। दूध अभी उबलना शुरू हो गया है तो इसे बीच बीच में चम्मच से हिलाना ज़रूरी है। तो इस तरीके से इसे मीडियम फ्लेम पे उबाल आने देना है। गैस की फ्लेम है वो मीडियम रखनी है। और जब पानी पूरी तरीके से औट जाए तो इसे छान ले। अभी इसे हम छान लेंगे। इस तरीके से हमारा GOLDEN MILK जो है तैयार है। इसकी जो गंध है वो भी बहुत ही स्मेल बहुत ही अच्छा होता है और देखते ही इसे, सूंघते ही इसे पीने का दिल करता है। इस प्रकार से तैयार किया गया जो दूध है, HALDI का दूध, वो सर्दी, खांसी, जुकाम, एलर्जिक राइनाइटिस आदि जो छोटी मोटी रेस्पिरेटरी डिसीजेस होती है उससे हम जल्दी ही छुटकारा पा लेते हैं। और हमारी ओवरऑल इम्यूनिटी बूस्ट होने से ये जो अदर इन्फेक्शंस होते हैं उसमें भी ये काफ़ी लाभदायी है। उसी तरह से स्किन के जो प्रॉब्लम्स होते हैं, स्किन ग्लो करना, स्किन इन्फेक्शंस, इसमें भी ये काफ़ी उपयुक्त है। इसमें जो हम आधा पानी डालते हैं और उबालते हैं उसकी वजह से इसकी दोषनाशक प्रॉपर्टी अधिक बढ़ जाती है और ये बल पोषक हो जाता है और वीर्यवर्धक भी होता है। वैसे ही दूध बचपन से ही साथ में होने की वजह से तुरंत असर दिखाई देता है और बच्चों में और वृद्ध व्यक्तियों में जिनमें हम तीक्ष्ण उष्ण आदि औषधि यूज़ नहीं करते या यूज़ नहीं कर सकते, परेशानी होती है यूज़ करते वक्त, तो उनमें भी ये लाभदायी है, उनमें भी हम ये यूज़ कर सकते हैं। तो रोज़ इस दूध को सुबह शाम ज़रूर पिए और अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाए रखें, जिससे आप स्वस्थ और तंदुरुस्त रहेंगे। इसी तरह के वीडियोज़ हम आपके साथ आगे भी शेयर करते रहेंगे। तब तक के लिए stay healthy and stay happy.